यह देखिए भाई यह इनका सैटप है यहां पर एक पीस और एक ब्रेट 20 रुपे का रहता है यह दोस्तों इस वक्त मैं हूं नहरू प्लेस में और यहां पर मुझे एक भीया मिले जो ठंडे रजगुले यहां पर साइकल में बेचते हैं और यह ठंडे रजगुले मैंने कई यह तो काफी बहुत पुराना चलता हो श्रुप्त भाते हैं पुर्ण बैप और अलग ब्रैट होता है और जो फेल्ट होते हैं वो यह रहा है किस चीज भीगो रखाओ ने यह चांसनि में वीगो रहा है तो यह ठीज़ भीगो के एक पीस इसमें देते हैं एक ब्रयट एक रसगूल्णा इस रोप्रisa एक ब्रैड और एक रजगुल्ह पीस उर्पेगा देते हैं तो यह यहां पर लगा रहे हैं यहां पर इन्होंने पूरा इसेट यहां पर इसमें डूना चम्मत रहा है तो यह बढ़ाएंगे कितने टाइम से आप यह कर रहे हैं यह मुझे हो पूरा सब्सक्राइब कैसे सोचा आप पूरा इस सभी लोग सब्सक्राइब करें तो आपको तो बहुत लोगों खिलाने तो इसमें आपको कितने बजे आ जाते हैं यहां पर और आपके यहां पर मैं यह देख रहा हूं कि खाने की आइटम बहुत मिलती है पर गिनी चूनी आइटम है जैसे आपकी यह हो गई एक अंकल की चार्ज हो गई नहीं बल्ले हो गई कापी ज्यादा फेमस होगे तो यह 20 र ब्रेड और एक थंदा रस्गुला रहता है जो की मात्र पीस रुपर में रहता है अगर किसी को दो चाहिए हो तो दो चाहिए हो तो हाथ मिल जाता आप अचा वह दबल हो जाते रहे हैं यह देख सकते हैं तो कोई ऐसी जगह नहीं जो प्रोपर बता सके आप जहां खड़े जब तक माल रहेगा जब तक माल रहेगा जब तक चलता रहता है यहीं पास से आते हैं नहीं तुकल का बात से आते हैं और दस साल से बेच रहे हैं तो यह देखिए यहां पर अंकल जी यहां पर यह बेचते हैं तो इसको टेश कर लेते हैं और जायका बताता है आपको जाय में खड़े होते हैं जो आप नॉर्मल खाते हैं उनसे बिल्कुल अलग होता है कि बहुत बढ़ी है अच्छा कुदी बनाते हैं यह काफी बढ़िया लग रहा है चाश्णी वगरा डालके कि नेवन पेस में कभी भी आओ तो इनका टेस्ट करो और कॉमेंट सेक्ष्ण में बताओ कि आपको कैसा लगा मिलते हैं किसी नई वीडियो में तब तक के लिए बुट बाई